हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। अभी दोपहर का समय है, आज मैं मेहंदी लगाने जा रही हूँ बाल में। चलिए मेहंदी लगाने के बाद फिर आपको दिखाऊंगी कैसे मैं मेहंदी लगाया है। अभी एक एक करके नहीं दिखा सकती क्योंकि जब मेहंदी मेरे हाथ में लग जाएगा फिर मुझे हैंडल करने को दिक्कत होएगी। ये देखिए मेहंदी है, ये हिना मेहंदी है, सिंपल मेहंदी। मैं बाल में कलर तो करती नहीं, यही मेहंदी लगाती हूँ। इसमें चाय का पत्ती और थोड़ी सी दही और थोड़ी सी नीम डाल के रख देती हूँ ओवरनाइट। फिर उसको मैं दूसरे दिन उसको लगा लेती हूँ और तीन घंटे के बाद धो लेती हूँ। ये कॉमन चीज़ें सबको पता है, फिर भी मैं लगा रही हूँ तो आपको बता देती हूँ। चलिए लगा के आपसे मिलती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने मेहंदी लगा लिया है। तीन घंटे के बाद इसको मैं धोएंगी। ये दूसरे दिन का क्लिप है। अब मैं किचन में आई हूँ खिचड़ी बनाने। आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। दोपहर का बनाया हुआ रोटी सब्जी मैं नहीं खाई थी, इसलिए मैं अभी अपने लिए थोड़ा खिचड़ी बना लेती हूँ। चलिए खिचड़ी बनाते हैं। पहले घी डाल दिए, राई, जीरा, हींग, तेज़पत्ता, दालचीनी, दो ग्रीन चिल्ली, छोटे छोटे कटे हुए अदरक और प्याज डाल के इसको भून लेते हैं। अभी उसमें टमाटर मिला लेते हैं, फिर उसको भी थोड़ा सा चला लेते हैं। जब थोड़ा सा टमाटर गल जाएगा फिर हम डाल देंगे उसमें बाकी सब्जी, आलू, गाजर, बीन्स।
फिर धो के रखा हुआ था चावल, उसको भी डाल देंगे और उसको दो तीन मिनट तक ऐसे ही धीमे आंच पर उसको भुनते हुए चलाएँगे, चलाते हुए भुनेंगे उसको। जब थोड़ा नीचे नीचे लगने को आएगा तब उसी टाइम पर हम आवश्यकता अनुसार पानी डालेंगे। अभी स्वाद अनुसार नमक और हल्दी पाउडर और हम उसमें मिलाएंगे चुटकी भर गरम मसाला। इसमें मैं ज़्यादा मसाला इस्तेमाल नहीं करती, नहीं करूँगी अभी। अभी सबको चला लेते हैं और ढकने, ढक के उसको पकने के लिए छोड़ देते हैं। अभी बन के रेडी हो गई है खिचड़ी। जब तबीयत ठीक नहीं रहता खिचड़ी ही अच्छा रहता है। अभी बन गया है खिचड़ी, चलते हैं देखते हैं कुछ और काम है क्या, थोड़ा कर लेते हैं। हाँ, यहाँ थोड़ा बर्तन पड़ी हुई थी, लगे तो सबको साफ करके धो के रख देती हूँ। मेरा तो हेल्थ इशू हमेशा हमेशा रहता है, मगर मैं और घर का जो भी सारे मेरा काम कोई नहीं है मेरे को, तो हाउस हेल्पर जैसा कोई मदद करने वाला नहीं है, सारे काम मैं करती हूँ। और घर में भी कौन है, लड़का तो है, हस्बैंड तो हमेशा बिजी रहते हैं अपना बिजनेस में, और आदमी लोग ये सब काम करते नहीं हैं ज़्यादातर। इसलिए मैं अपना हेल्थ इशू के साथ अपना घर का सारे काम अकेले करती रहती हूँ। आज बहुत तकलीफ़ था इसलिए थोड़ा आराम किया था। अभी ये सब करने के बाद फिर मैं आराम करूँगी। अभी मैं सोई थी, आराम कर रही थी, खिचड़ी बनाने के बाद बाहर कुछ आवाज़ आया, आके देखा तो बारिश होने लगी और ज़ोरदार बारिश आ चुकी थी और बारिश थोड़ा बहुत हो भी रही थी। तभी मुझे भूख लगा और मैं आई खाने के लिए खिचड़ी और रायता। अभी मैं इसको खाने जाऊंगी। फ्रेंड्स, मेरा channel को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना। और मैं आज मेरा ब्लॉग इतना ही, फिर मैं आपसे मिलती हूँ एक नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।